बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अली मदद। आज की इस वीडियो में हम mojza Hazrat Ali इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम बयान करने जा रहे हैं। इस mojza का तरीका ये है कि इसका Chalis din ka chillah करना है। चिल्ले का मतलब जो शख्स पहले दिन जिस जगह पर बैठकर जिस वक्त ये mojza पढ़ेगा तो Chalis din मुतवातर वही शख्स उसी जगह उसी वक्त बैठकर इस mojza को बयान करेगा। और किशमिश पर यह mojza पढ़ा जाता है और जितने लोग हाजिर होते हैं mojza सुनते हैं उन सबको पाँच पाँच दाने किशमिश के बतौर तबर्रुक हिस्सा दिया जाता है। इस mojza को पढ़ने से आपकी हर मुराद हर दुआ ज़रूर पूरी होगी। Chalis din पढ़ने से एतक़ाद शर्त है, क्योंकि Mola Ali अलैहिस्सलाम का फरमान है कि जिसने Chalis din का ये chillah पूरा किया और उसकी मुराद बढ़ ना आए तो क़यामत के दिन उसका हाथ और मेरा दामन होगा। मैं mojza बयान करने जा रही हूँ, मगर इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल Hussanistudio को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को लाजमी दबाएं। और mojza ये है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। mojza Hazrat Ali इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम मुजर्रिब और आज़मूदा है, एतक़ाद शर्त है। मदीना मुनव्वरा में एक शख्स के औलाद ना थी, इसलिए दोनों ज़ौजा और शोहर रंजीदा और परेशान रहते थे। मोहब्बत अहले बैत इनके दिलों में थी, मोमिन और दयानतदार थे। एक दिन मायूसी की हालत में उन्होंने रो रो कर खुदा से दुआ की कि अल्लाह, हम गुनाहगारों को एक फ़र्ज़ंद अर्जुमंद अता कर तो इसको Hazrat Ali mushkil kusha आलम की ग़ुलामी में नज़र करेंगे। अल्लाह ने इनकी दुआ मुस्तजाब की और इनको एक फ़र्ज़ंद अता फ़रमाया। जब तक वो बच्चा शीर ख्वार रहा, दूध पिलाते वक्त, आगोश में लेते वक्त, सोते जागते यही जिक्र था कि मेरा बच्चा ग़ुलाम अली है, ता ज़िंदगी मौला की खिदमत में रहेगा। नाम इस बच्चे का ग़ुलाम अली रखा। जब वो बच्चा होशियार हुआ तो इसको भी Mola Ali से इश्क हो गया। अपने वालिदैन से बार बार कहता कि मुझे भी दिखाओ Mola Ali कैसे हैं। एक दिन उसके माँ बाप दोनों Hazrat Ali अलैहिस्सलाम की खिदमत में लड़के को लेकर गए और अर्ज़ किया, या आका, ये आपका ग़ुलाम है, हमने मन्नत मानी थी कि लड़का होगा तो हम आपकी ग़ुलामी में पेश करेंगे। बतुफ़ैल पंजतन पाक हमारी ये दुआ कबूल हुई, अब ये हाजिर है। आपने इसको गोद में बिठा लिया और प्यार किया, वो भी दिलो जान से आप पर फ़िदा होने लगा।
माँ बाप इसको छोड़कर अपने घर वापस आ गए और जब कभी दिल चाहता जाकर बच्चे को देख आते, मगर अपने घर ना लाते। जब ये लड़का जवान हो गया तो इस ज़माने में एक बादशाह था, इसके औलाद न थी। गम खाता, परेशान रहता और सोचता था कि खुदा ने मुझे औलाद ना दी तो मेरे माँ बाप की नस्ल मुझसे चली और मेरी नस्ल किससे कायम रहेगी, मेरे बाद इस तख्त व ताज का वारिस कौन होगा। एक दिन अपनी ज़ौजा से यही तज़किरा करने लगा। अमूमन औरत की फितरत हो, फितरत होती है कि अगर शोहर को औलाद की तमन्ना है तो बहुत ही गम खाती है। ये मोमना भी हुब्बे अहले बैत रखती थी, दिन रात दुआ और गिरियाज़ारी में मशगूल रहती। एक दिन रात को बहुत गिड़गिड़ा कर इस मोमना ने दुआ की कि ऐ पालने वाले बहक़ के मोहम्मद वाले मोहम्मद मुझको औलाद अता कर। तो ख्वाब में क्या देखती है कि एक नकाब पोश बुज़ुर्ग तशरीफ़ लाए और फरमाते हैं कि गम ना खाओ, तुझको परवरदिगार औलाद अता करेगा। अब तू Chalis din तक मुसल्ला बिछा और Chalis din का चिल्ला कर, Chalis din कहानी सुन, खुदा ने चाहा तो तेरे औलाद होगी। और जो भी मोमिन Chalis din का चिल्ला करे और Chalis din तक ये कहानी सुनेगा, इसकी मुश्किल आसान होगी और इसकी परेशानी दूर होगी। और अगर इसकी मुराद बढ़ ना आए तो क़यामत के दिन इसका हाथ और मेरा दामन होगा। चुनांचे इस मोमना ने मुसल्ला बिछाया और Chalis din मुतवातर ये कहानी सुनी। जब Chalis din पूरे हो गए तो इसको हमल हो गया और खुदा की रहमत से नौ महीने बाद एक दुख्तर पैदा हुई। बादशाह बहुत खुश हुआ, सदका और खैरात बहुत कुछ दिया। लड़की परवरिश पाती रही। जब जवान होने को आई तो फिर बादशाह को फ़िक्र हुई कि खुदा ने मुझे लड़का नहीं दिया, लड़की दी। अब इसकी शादी किस तरह होगी, पैगाम किस तरह आएंगे, मैं बादशाह हूँ, किसी से कुछ कह नहीं सकता, मायूस सी बात है। एक दिन फिर अपनी ज़ौजा से यही जिक्र किया। ज़ौजा ने फिर दुआ की। इस तरह वही बुज़ुर्ग ख्वाब में तशरीफ़ लाए और फरमाया कि तुम फिर उसी तरह Chalis din मुसल्ला बिछाकर चिल्ला करो और Chalis din कहानी सुनो। इस दुख्तर की शादी बफज़ल खुदा बतसद्दुक़ अहले बैत अलैहिस्सलाम बहुत जल्द अच्छी जगह होगी। चुनांचे जब ये चिल्ला पूरा हुआ तो इस लड़की की निस्बत आई, तारीख़ मुकर्रर हुई, बारात आई। बादशाह की खुशी कोई इंतहा न रही। बेटी को बादशाह ने बहुत कुछ दौलत देकर रुखसत करना चाहा, मगर दूल्हा ने कहा कि सिर्फ दाया और लड़की को पालकी में सवार करा दीजिए, क्योंकि इस वक्त मैं मजबूर हूँ, मैं कुछ नहीं ले जाऊँगा। बादशाह मजबूर हो गया। आखिर लड़की और दाया को पालकी में बिठा दिया। वो जब चले, शहर ख़त्म होने के बाद जंगल आया। वहाँ एक सफ़ेद पहाड़ था और एक काला पहाड़ था। इस पर पालकी रख दी। इस पहाड़ में एक महल बना हुआ था। वहाँ लड़की को उतार दिया और महल की कुंजियाँ दुल्हन के हवाले कर दी और दाया से कहा कि जिस चीज़ की ज़रूरत हो तुम वहाँ से ले सकती हो और किसी किस्म की तुम लोगों को यहाँ तकलीफ़ ना होगी। दुल्हन और दाया दोनों इसमें रहने लगी और दूल्हा Hazrat Ali अलैहिस्सलाम की खिदमत में चला गया। दुल्हन अपने दिल में गमगीन रहती थी। एक दिन वो दाया से कहने लगी कि माँ बाप छूटे और जिससे शादी हुई वो भी हमारे पास नहीं है। दाया ने कहा कि बेटी, जब तुम्हारी माँ ने मुसल्ला बिछाकर Chalis din का चिल्ला किया था तब तुम पैदा हुई और जब तुम जवान हुई तब फिर वही अमल किया तो तुम्हारी शादी हुई।
अब तुम भी मुसल्ला बिछाकर Chalis din ka chillah करो और कहानी सुनो, तुम्हारा शोहर तुमको ज़रूर मिलेगा। लड़की ने उसी तरह अमल शुरू किया। जब Chalis din पूरे होने में तीन दिन बाकी रह गए तो एक दिन दाया घर से बाहर निकली। क्या देखती है कि चूंटियों की कतार आ रही है। एक चूंटा आगे है और इसके मुंह में किशमिश का दाना है। जब वो चूंटा दाया के करीब आया तो किशमिश का दाना मुंह से गिर गया। दाया ने इसको उठा लिया। वो चूंटों की कतार वहीं ठहर गई। जिस चूंटे का दाना गिरा था इसने खुदा से दुआ की कि अल्लाह तू मुझको ज़बान अता कर ताकि मैं इस औरत से बात करूं। खुदा ने इसको ज़बान अता की। जब इस चूंटे ने कहा कि अगर आप इस दाने को खाएंगी तो आपकी दाढ़ में अटक कर रह जाएगा और मैं खाऊंगा तो मेरा पेट भर जाएगा। कल आप मेरे साथ चलें तो आपको बहुत सी किशमिश मिल जाएंगी। ये सुनकर दाया ने चूंटे की गुजारिश पर अमल किया और वो दाना उसके हवाले कर दिया। दूसरे दिन दाया चूंटे के इंतज़ार में जाकर बैठ गई तो क्या देखती है कि वही कतार इस तरफ जा रही है जिस तरफ से पहले दिन आ रही थी। दाया कतार के साथ होली और जहाँ पर चूंटे ठहर गए वहाँ दाया एक इमली के पेड़ के नीचे बैठ गई और क्या देखती है कि एक शख्स पानी लेकर आया, इसने छिड़काव किया। दूसरा शख्स आया, इसने तमाम जंगल को साफ़ किया और बहुत खूबसूरत फ़र्श बिछाया और रोशनी की और फिर इस फ़र्श पर तख्त लाकर बिछाया। इस पर सिंदरी रहल लाकर रखा, फिर इस पर कुरान मजीद लाकर रख दिया। इतने में दाया क्या देखती है कि एक बुज़ुर्ग नूरानी सूरत में इस तख्त पर आकर बैठे और बहुत से लोग इधर उधर से आकर इनके गिर्द जमा हो गए। चनाचा आपने नमाज बाजमात पढ़ाई और फिर तिलावत कुरान के बाद ख़त्म कुरान हिस्सा तकसीम करने का हुक्म दिया। जब सबको हिस्सा तकसीम हो गया तो एक हिस्सा बच गया। तो हज़रत ने अपने खादिमों से फरमाया, ये जो बाकी हिस्सा बचा है कोई और है। खादमों ने अर्ज़ की, मौला यहाँ कोई नहीं है। आपने दोबारा फरमाया, जाकर देखो ज़रूर कोई है। खादिम ने जाकर देखा तो दरख्त के नीचे दाया बैठी है। इसने वो हिस्सा उसको दे दिया और कहा, ये हिस्सा तेरे मौला Hazrat Ali अलैहिस्सलाम ने भिजवाया है। दाया खुशी खुशी वो हिस्सा लेकर शहज़ादी के पास आई। शहज़ादी ने कहा कि दाया माँ बाप छूटे, जिससे शादी हुई वो भी छूटा और अब तुमने भी साथ छोड़ दिया। दाया ने कहा, नहीं बेटी, मैंने तुमको छोड़ा नहीं, मैं तुम्हारे शोहर का पता लगा कर आई हूँ, कल तुम भी मेरे हमराह चलना। चनाचा अगले रोज़ शहज़ादी को हमराह लेकर उसी जंगल की तरफ रवाना हुई और दोनों इस इमली के दरख्त के नीचे जाकर बैठ गई। फिर दोनों ने वही सब कुछ देखा जो दाया ने अगले रोज़ देखा था और उसी तरह Hazrat Ali अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए। फिर नमाज बाजमात और तिलावत कुरान मजीद के बाद सबको हिस्सा तकसीम किया तो दो हिस्से बढ़ गए। आपने अपने खादिम से फरमाया, दो हिस्से बढ़ गए हैं, जिनका हक है उनको जाकर दे आओ।
चुनांचे आपका खादिम दोनों हिस्से लेकर दरख्त के नीचे पहुंचा। इससे पहले दाया ने शहज़ादी से कह दिया था कि जब तुमको हिस्सा दें तो तुम दामन पकड़ लेना और इनको छोड़ना नहीं। पहले इस शख्स ने दाया को हिस्सा दिया, इसके बाद शहज़ादी को हिस्सा देने लगा। हिस्सा लेते वक्त शहज़ादी ने इसका दामन पकड़ लिया। इस शख्स ने इसरार किया कि मेरा दामन छोड़ दे। जब शहज़ादी ना मानी तो इसने कहा कि Hazrat Ali अलैहिस्सलाम की खिदमत में चलो और उनके कदमों पर सर रखो। शहज़ादी Hazrat Ali की खिदमत में पहुंची और आज जनाब के कदमों में गिर पड़ी। आपने शहज़ादी का सर उठाकर दस्ते शफ़क़त रखा और फरमाया, क्या चाहती हो? शहज़ादी ने अर्ज़ किया कि मौला, मैं अपने शौहर को ले जाना चाहती हूँ। आपने फरमाया, अच्छा अपने साथ ले जाओ, तुम्हारे दो लड़के पैदा होंगे, एक का नाम दोस्त मोहम्मद रखना और दूसरे का दीन मोहम्मद। आपने दो रुमाल अता किए और फरमाया कि जब तुमको कोई मुश्किल दरपेश हो तो इन रुमालों को मस कर देना, जो बीमार हो शिफा पाएगा और हाजतमंद की हर हाजत पूरी होगी। शहज़ादी Hazrat Ali से रुखसत होकर माए अपने शोहर के इसी सफ़ेद पहाड़ पर आई तो खुदा ने नौ माह बाद शहज़ादी को फ़र्जंद अनायत किया। चुनांचे इसका नाम दोस्त मोहम्मद रखा। इसके साल बाद दूसरा लड़का पैदा हुआ तो इसका नाम दीन मोहम्मद रखा गया। एक दिन दाया ने शहज़ादी से कहा कि अपने शोहर से कहो कि मुझे मेरे माँ बाप से मिला दे। शहज़ादी ने अपने शोहर से कहा कि मेरी एक गुजारिश है, अगर आप इसको बखुशी मंजूर फरमा लें। इसके शोहर ने कहा, कहो। तब शहज़ादी ने कहा कि मैं चाहती हूँ कि आप मुझको मेरे वालिदैन से मिलवा दें। उसके शोहर ने बखुशी मंजूर कर लिया। शहज़ादी माएँ अपने बच्चों और शोहर के वालिदैन के यहाँ पहुँची। जिस वक्त ये लोग जाकर उतरे तो देखा कि शहज़ादी के माँ बाप शहज़ादी की मुफारकत में रोते रोते अंधे हो गए हैं। शहज़ादी ने अपने वालिदैन की हालत देखी तो Hazrat Ali का अतिया याद आया। फ़ौरन वो रुमाल निकाल कर माँ बाप की आंखों से मस किया तो दोनों की आंखें रोशन हो गईं। जब जिस्म से मस किया तो दोनों बिल्कुल तंदुरुस्त और तवाना हो गए। जब बूढ़े माँ बाप ने अपनी बेटी और दामाद और नवासों को देखा तो इनकी खुशी को इंतहा न रही, तो अपने तख्त ताज का मालिक अपने दामाद को बना दिया। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। खुदावंद आलम बतसद्दुक़ आइम्मा ताहिरीन कुल हाजतमंदों की हाजत पूरी करें। इलाही आमीन।